एक पुरण्जन और एक उसका मित्र है अविग्याद, दोनो एक जगह पर बिराजमान थे तो पुरण्जन ने का हम कहीं ब्रह्मण करना चाहते हैं, आप यहीं बेटो हम ब्रह्मण करके आ जाएंगे तो पुरंजन ब्रह्मन करने के लिए अखेला ही निकल पड़ा अनेकों गाउं अनेकों सहरों में होता हुआ पुरंजन हजारों गाउं लाखों गाउं सहरों से होता हुआ निकला लेकिन उसका मन कहीं नहीं लगा अचानक से एक जगे पर पहुँचा और वहां जब पहुँचा तो उसने एक द्रश्य देखा एक नगरी है बहुत सुंदर है नबदवार वाली नगरी नौदवार वाली नगरी है और उस नगरी को देखकर वो बड़ा प्रसन हुआ उसमें प्रविश्टित हुआ चले चल कर देखें इसमें अंदर क्या है तो जब उसमें अंदर जाकर उसने देखा तो वहाँ क्या देखता है वहाँ सब से पहले उसकी मुलाकात एको सुन्दर इस्त्री से हुई उस इस्त्री को देखकर वो बड़ा प्रशन हो गया और उसे देखकर कहता है आप बड़ी सुन्दर हो उस इस्त्री ने कहा आप भी कोई कम सुंदर नहीं हो बोले तो एक काम कर लो क्या तुमारी साधी हो गई बोले नहीं हमारी नहीं होई बोले तो हमसे साधी कर लो बोले मैं तो तयार हूँ करिये साधी दोनों ने साधी कर ली साधी करने के बाद पुरंजन ने पूचा ए देवी तुमारा नाम क्या है तो अस देवी ने का हमार नाम तो कछू नहीं है भी बुले तो ठीक है हमारा नाम पुरंजन है तुमारा नाम पुरंजनी है बुले ठीक है कि आप ऐसे थे पुरॉन्य नाचे कि चुक्ति two-day तो पुरॉन्यन नाचे पुरॉन्यन सुव resc अए छॉन्यन शुपए तो फुरॉन्यन सुवे उसे पुरॉन्यन जच्कारी करें तुम इतना क्यो करते तुमारी कॉम्म पुम मलाद लआव rocks रख्षा जो करता है वह पंज प्राण बराड शर्प करता है इसके पांच फन आ कि और यह पुरंजन पुरंजनी सो भी जाए तो भी वो सर्फ जगा रहता है चौबीस वणगा देखवाल करता है कि उस नगर के दस सैने कहें और एक सैनापती है और ये दौनों आराम से अनन्द से अपना जीवन व्यत्ध कर रहे हैं बड़े खुसने साल बड़े खुसने एक जरानाम की कुरूप कन्या जिससे कोई विभा नहीं कर रहा है वो अपनी विभा करने के लिए निकल पड़ी है हमसे भी कोई विभा करो तो हमसे भी कोई बेवा करो, पर उसते तो कोई भ्याग करी नहीं रहा है. तो वो राजा चंडबेक के पास में गई और कहने लगी देखो, हमसे तो कोई बेवा करने ही दा. हम क्या करें? हमारा भी बेवा करने का मन कर रहा है. अब उचंड़ पर समझ गया इतनी कुरूप है कौन करेगा इससे विवा पर फिर भी कोई आया है सामने तो help करने की इच्छा होती है बोले ठीक है काम करो तो हमारे सैनिक ले जाओ हमारे सैनिकों को तुम ले जाओ और ये सैनिकों है वो ले 365 कहलो या 365 कहलो जो भी 365 गोरे 365 कारे इनको ले के जाओ और तुम जिसके साथ भी विवा करना चाहू करो तो अचानक से उन दूतों को ले कर इस जरा ने अक्रमन कर दिया पुरुण्यन के उपर तो सैनिक गायल हो गए थे इतना सैनिक थे भाई उसके पास थे जब दस सैनिक थे उसके पास सैना पती तो ये तो मतलब का है अब इस सब ने पुरुण्यन के उपर आक्रमन कर दिया और पुरुण्यन समाप्त हो गया समाप्त होते वक्त उसके मन में ये हो रहा था कि मेरी पुरुण्यनी का क्या होगा वो कैसे रहेगी वो कहां रहेगी अब क्या करेगी तो अंत मती सो गती अंत में मरने वाले की जैसी मती होती है दूसरे जनम में उसकी वैसी गती होती है तो पुरुण्यनी में उसका मन था इसलिए वो मर के दूसरे जनम में इस्त्री बना और जब वो इस्त्री बना तो उसका विवा मलद्धवज नामक एक राजा से हुआ और वो किसी युद्ध में वो राजा भी मारा गया तो उसके सब को लेकर ये सत्ती हो रही थी जब अब तो इस्त्री है तो सब को लेकर सत्ती होने को तयार थी तो ये तो इस्तिति इसकी अब उस जो इनका मित्र था अब ज्यात उसने सोच है हमारा मित्र गया हुआ है अभी तक लोटा नहीं है आँ गया चलो हम ही ढूडते तो ढूडते ढूडते वो यहां पहुंचे के तो देखा कि पुरुण्यन तो इस्ति बना हुआ है और एक किसी राजा के साथ वो सती हो रहा है तो उन्होंने का अरे भाईया क्या कर रहे हो अरे किसके लिए सती हो रहे हो तुम अरे मुझे देखो मैं तुमारा मित्र हूँ मेरी तरब देखो एक बार मैं तुमारा मित्र हूँ देखो तो तो उसे इस्तिरी ने का तुम्हें शर्म आनी चाहिए मैं अपने पती कोई सब को लेकर सती होना चाहती हूँ और तुम पती वरता इस्तिरी को अपना मित्र बताते हो मैंने तुम्हें कभी देखा तक नहीं तब उन्होंने का तुम मुझे पहचान नहीं रहे हो मित्र अवका नहीं मैं तो सदा सदा का तुम्हारा मित्र हूँ तुम मेरे मित्र पुरंजन हो और मैं तुम्हारा विज्यात नामक मित्र हूँ तुम मुझसे कहके निकले थे, मैं कुछ ब्रह्मन करके आजाता हूँ, तो ब्रह्मन करने लिकले थे, तुम अभी तक बापस नहीं आए, इसलिए मैं तुम्हें देखने के लिए चलाया हूँ. तब उसे समझ में आया, पूरुजनम याद आया, तब उसती हो ना भूलकर अपने मित्र के साथ में गया, अब आप ये सोच रहोंगे, ये कहानी सुना दी, कता सुना दी आपने, ये पुरुण्यन है कौन? हम और आप ही पुरुण्यन है, ये पुरुण्यनी कौन है? बुले इनका सैना पती मन है, जब हमारा मन कहता है, आज तो कुछ खाने का मन कर रहा है, हैं? तो रसीला खाओ, आज कुछ सुनने का मन कर रहा है, तो सुनो, आज इस पर्ष करने का मन कर रहा है, इस पर्ष करो, तो जो जो मन कहता है, हम वही करते हैं, जो जो मन कहता है, वही करते ह वो पंच प्राण वाल वो पंच फन वाला जो शर्प है वो ये पंच प्राण है हम और आप सो जाते हैं लेकिन ये प्राण ये सांसें चलती रहती है हमारी देखवाल करती रहती है एक सांस न चले तो डोक्टर कहते हैं He is no more